नमस्कार। लाइफ के यह आठ सूत्र आपकी लाइफ बदल सकते हैं, आपका जीवन बदल सकते हैं। कुछ ऐसी बातें हैं, अगर आप अपने जीवन में इसको फॉलो करोगे ना तो आपकी पर्सनालिटी, आपका व्यक्तित्व, आपका प्रभाव और आपकी प्रोग्रेस बहुत हद तक इस पर निर्भर करती है। यह कुछ ऐसी बातें हैं जो आपकी प्रगति को चार चांद लगा देगी, आपकी प्रगति को बहुत स्पीडली बढ़ा देगी और लोगों के अंदर आपका प्रभाव छोड़ेगी, आपका व्यक्तित्व छोड़ेगी। तो ये ऐसी आठ बातें ऐसी कौन सी है जो आपको जाननी चाहिए, आपको अपने जीवन में उतारनी चाहिए, आपको अपनी पर्सनालिटी में लानी चाहिए। ये देखिए, नंबर वन, सबसे हंसकर मिलिए और सबको सम्मान दीजिए। अगर आपका व्यक्तित्व ऐसा होता है ना कि सबसे हंसकर मिलते हैं और सबको सम्मान देते हैं, जी और आप करके बोलते हैं, तो हर कोई आपका मुरीद होगा, हर कोई आपकी प्रशंसा करेगा और आपकी पर्सनालिटी डेवलप होगी। कभी किसी से उदास मन से मत मिले, हमेशा हंसकर मिलना और हमेशा सबको सम्मान दे। कभी किसी को तू तड़ाक की भाषा से न बोले। ध्यान रखना, आपकी यही शब्द आपको दूसरों को दिलों में उतारते हैं, इसलिए हमेशा सबको सम्मान दें। सेकंड, अपनी गलती मानिए और दूसरों को माफ कीजिए। आप इंसान हो, हम सब इंसान हैं, इंसान से गलतियां होती हैं, तो गलतियों को एक्सेप्ट करिए कि हाँ मुझसे गलती हुई है। गलती को स्वीकार करने में कभी शर्म मत करना, क्योंकि जो इंसान गलती स्वीकार करता है ना, वह इंसान बहुत बड़ा साहसी होता है। और जो इंसान गलती स्वीकार करता है ना, वो उस गलती को सुधारने की हिम्मत भी रखता है। और माफ़ कीजिए, कभी किसी से गलती हो जाए तो उससे माफ़ कीजिए, माफ़ कर दीजिए। दिल में एक पत्थर लेकर मत रखना। कोई इंसान अगर आपसे माफ़ी मांग रहा है या आपको कह रहा कि गलती होगी तो उसको माफ़ कर दीजिए। थर्ड, किसी की प्रशंसा कीजिए, उसका हौसला बढ़ाइए। कभी-कभी क्या होता है, कोई भी आपके सामने कोई अच्छा कार्य करता है तो बहुत से लोग क्या करते हैं, हाँ किया है ठीक है चलो कोई बात नहीं। नहीं, अगर कोई व्यक्ति या कोई भी इंसान अच्छा कार्य कर रहा है, बहुत ही गुड वर्क किया, तो उसकी प्रशंसा कीजिए, दिल खोलकर उसकी प्रशंसा कीजिए और उसका हौसला बढ़ाइए, उसका उत्साह बढ़ाइए, उसको इनकरेज करें कि भविष्य में भी आप ऐसा करते रहें। अगर आप किसी की प्रशंसा करोगे ना, आप किसी की हौसला बढ़ाओगे ना, तो वह व्यक्ति आपका मुरीद हो जाएगा। वह व्यक्ति जीवन में आपको कभी नहीं भूलेगा, वह हमेशा आपका साथ लेना चाहेगा। फोर्थ, धन्यवाद करें और दूसरों की मदद करें। ध्यान रखना, कोई भी इंसान अगर आपकी मदद करता है ना तो उसको धन्यवाद दें, दिल से धन्यवाद दें और शुक्रिया अदा करें। और जब सामने वाले ने आपकी मदद की तो जब कभी समय पड़े तो उसका भी निस्वार्थ मदद कीजिए।
ये दुनिया एक दूसरे के सहयोग से ही चलती है। आप अकेले कुछ नहीं कर पाओगे, आपको सबको साथ लेकर चलना होगा। इसलिए जब भी कोई आपका साथ दे, जब भी कोई आपके साथ खड़ा रहे तो उसको धन्यवाद कीजिए और जब भी जरूरत पड़े तो उसकी मदद कीजिए। फिफ्थ, अच्छा पढ़िए और अच्छा बोलिए। ध्यान रखना, पढ़ने को तो बहुत सारी चीज़ें हैं जो आप पढ़ सकते हो, लेकिन ऐसी चीज़ें पढ़ना जो आपके पर्सनालिटी को डेवलप करे, आपके व्यक्तित्व को डेवलप करे। अच्छा पढ़ना आपके लिए बहुत बड़ा फायदेमंद साबित हो सकता है। और अच्छा बोलिए, अगर आप ध्यान रखना, अगर आप अच्छा पढ़ोगे तो अच्छा बोलोगे ऑटोमेटिक। लेकिन अगर आप ध्यान रखना, अगर आपने गलत पढ़ा तो आप definitely you will speaking wrong. If you will read good things you will speak good thing. जैसा पढ़ोगे ना वैसा बोलोगे। इसलिए अगर आपको लगता है कि यार नहीं, मुझे अपनी पर्सनालिटी डेवलप करनी है ना, तो अच्छा पढ़िए और अच्छा बोलिए। सिक्स, किसी का सहयोग करिए और किसी का सहयोग लीजिए। ध्यान रखना, आप अकेले सब कुछ नहीं कर सकते हो। हर जब आपको लगती है कि यार नहीं यार मुझे ज़रूरत है किसी चीज़ का, अपने आप में अहंकार मत रखें। आपको सहयोग की ज़रूरत है तो सामने वाले से सहयोग ले, ये अहंकार मत रखे कि यार मैं उससे सहयोग कैसे लूँ। नहीं, सहयोग लीजिए और दूसरों का सहयोग कीजिए। आप सहयोग लेंगे और दूसरों का सहयोग करेंगे ना तो लोग आपको हमेशा याद रखेंगे। सेवन, अपनी चीज़ों को हमेशा साझा करें। बहुत से लोगों की क्या आदत होती है, उनके पास गाड़ी होती है या मोबाइल होता है या और कोई भी ऐसी चीज़ होती है, वो साझा नहीं करते हैं। वो अपने आप को परफेक्ट समझते हैं, नहीं यार ये मैं तेरे को नहीं दे सकता हूँ यार, ये तो मेरी नहीं, ऐसा मत रखें। कभी हर इंसान की ज़रूरत पड़ती है, कभी ना कभी व्यक्ति के किसी चीज़ की ज़रूरत पड़ती है, तो साझा कीजिए। कोई फ़र्क नहीं पड़ता है अगर आप किसी को कोई चीज़ दे दोगे तो वो व्यक्ति, अगला वाला व्यक्ति वापस आपको ऐसी ला के देगा। मदद कीजिए, अपनी चीज़ों को लेकर चूजी मत बनिए। आपकी चीज़ अच्छी है, बिल्कुल बेशक बेशक अच्छी है, लेकिन अगर किसी की ज़रूरत पड़े तो अपनी चीज़ को साझा कीजिए, अपनी चीज़ दूसरों को दीजिए। यही चीज़ आपके व्यक्तित्व को बढ़ाएगी, आपके पर्सनालिटी को बढ़ाएगी और आपको हमेशा दूसरों के सामने एक अच्छा साबित करेगी यही चीज़। एट्थ, मेहनत करें और धैर्य रखें। ध्यान रखना कि जीवन में आपको आगे बढ़ना है तो मेहनत करते रहना। बहुत से लोग मेहनत करते हैं लेकिन धैर्य नहीं रखते हैं। मेहनत थोड़ी दिन मेहनत करेंगे फिर वो कार्य छोड़ देंगे, थोड़ी देर मेहनत करेंगे वो कार्य छोड़ देंगे, तो ऐसे उनका कार्य कभी सफल नहीं होता है। मेहनत करते रहें और अपने कार्य में इनोवेशन लाते रहें, मेहनत करते रहें और साथ में धैर्य रखें। आज नहीं तो कल आपको आपका लक्ष्य जरूर मिलेगा। इसलिए मेहनत करते रहे और धैर्य रखते रहें। तो ये आठ बातें, आठ सूत्र ऐसे हैं जो आपका जीवन बदल सकते हैं, आपकी लाइफ में चार चांद लगा सकते हैं।